नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अभीप्सा की पूरी टीम की तरफ से। मेरा नाम है Abhinav toshanshu Pandey और पिछली कक्षा में हम लोगों ने क्या बातें की थी, आइए थोड़ा रिवाइज करते हैं। हम लोगों ने देखा था कि किस प्रकार से एक समतल दर्पण में परावर्तन होता है। इसके साथ-साथ परावर्तन के लिए हम लोगों ने गोलीय दर्पण देखे थे और विभिन्न स्थितियों में वस्तु की स्थिति, प्रतिबिंब की स्थिति, पदार्थ के प्रतिबिंब की प्रकृति, प्रतिबिंब का आकार एवं झुकाव, इन पांच बिंदुओं पर हम लोगों ने चर्चा की थी। हम लोगों ने ये भी देखा था कि सभी के सभी प्रश्न कक्षा 10वीं और 12वीं के सिलेबस के हिसाब से सही थे और 10वीं में इसकी उम्मीद 4 नंबर के प्रश्नों में की जा सकती है। आज हमारी चर्चा का क्या विषय है, आइए देखेंगे। आज हम सबसे पहले देखने वाले हैं कि चिन्ह परिपाटी क्या है। मतलब ये है कि जब भी हम जो है, अ, ये प्रतिबिंब और वस्तु की बात कर रहे होते हैं तो उनका एक तरीका है रेखाचित्र बनाना, लेकिन हर बार ये संभव नहीं होता है और गणितीय रूप से जो है हम जब उसमें कैलकुलेशन करते हैं तो उसकी चिन्ह परिपाटी क्या है, इसका मतलब क्या होता है और इसका कैसा उपयोग किया जा सकता है। फिर हम दर्पण सूत्र के बारे में बात करेंगे और रैखिक आवर्धन को जानने के बाद में कुछ प्रश्नों का उत्तर देंगे। तो जल्दी से पेन कॉपी निकाल लीजिए, बिल्कुल समझने के लिए तैयार हो जाइए और आइए शुरुआत करते हैं। आज की चर्चा का विषय तो यही है। देखिए क्या है, यहाँ पर जो है हम देख रहे हैं कि ये हमारे पास में एक दर्पण है, अवतल दर्पण मैंने लिया हुआ है। इसके साथ साथ यही चिन्ह परिपाटी जो है उत्तल दर्पण के लिए भी बिल्कुल एप्लीकेबल है। अब यहाँ हम क्या देखते हैं, हम यहाँ देखते हैं कि इस दर्पण में जब भी जो है हम अगर चित्र जो भी वस्तु है वो रखेंगे तो वस्तु मान लेते हैं कि हम लोगों ने यहाँ पर एक वस्तु रखी, तो ये वस्तु जो है हर एक हालत में क्या होगी, दर्पण के आगे ही होगी। अब हम जब भी रेखा चित्र बनाते हैं तो भले ही हम दर्पण इस तरीके से उपयोग करें, लेकिन हम उसके कैलकुलेशन के लिए, उसकी गणना के लिए हम इसी तरीके से रखेंगे। अब यहाँ देखेंगे कि दर्पण के ओर, मतलब दर्पण के आगे की ओर जो भी वस्तुएं रखी हुई हैं, तो सबसे पहला नियम क्या है कि जब भी हम कोई आ, मापन करते हैं, जब भी हम कोई कैलकुलेशन करते हैं तो उस मापन के लिए कहाँ से हम जो है मापन कहाँ से करेंगे, मापन बिंदु P से या फिर ध्रुव से करेंगे। दूसरी चीज़ ये है कि ध्रुव से दर्पण के आगे की ओर की दूरी, मतलब ये वाली दूरी, अब देखिए आप, अगर जो है मैं यहाँ पर शून्य रख दूँ और यहाँ पर धन एक, भाई हम लोग क्या कर रहे हैं, नंबर लाइन बना रहे हैं, धन दो, धन तीन, धन चार, इस तरीके से हम लोगों ने नंबर लाइन देखा है। और इस दिशा में ऋण एक, ऋण दो, ऋण तीन, ऋण चार, इस तरीके से। अच्छा, ऊपर की ओर अगर हम अगर हम बढ़ते हैं तो यहाँ पर धनात्मक एक, दो, तीन, चार, पाँच, और इसी तरीके से नीचे की ओर जब हम जाएंगे तो ऋण एक, ऋण एक, ऋण दो, ऋण तीन, ऋण चार। अब इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए हम यहाँ देखेंगे कि जब भी हम दर्पण से वस्तु की ओर की दूरी निकालते हैं तो वो ऋणात्मक दूरी होगी और दर्पण के पीछे वाली जो दूरी है वो धनात्मक दूरी होगी। इसी प्रकार से मुख्य अक्ष के ऊपर की ओर की दूरियां हमेशा धनात्मक और नीचे की ओर की दूरियां हमेशा ऋणात्मक होने वाली हैं। और सारी की सारी दूरियां कहाँ से नापी जाती हैं? सारी की सारी दूरियां जो है वो ध्रुव से या फिर pole से नापी जाती हैं। इतनी जानकारी के बाद में जो है चिन्ह परिपाटी हुआ कंप्लीट। हम आगे की चीज़ देखते हैं कि आगे इसका उपयोग कैसे करना है। हम देखेंगे कि हमारे पास में एक सूत्र है जिसका नाम है दर्पण सूत्र, और दर्पण सूत्र क्या कहता है आइए देखते हैं। वस्तु की दूरी यदि u हो, v जो है प्रतिबिंब की दूरी हो, f फोकस बिंदु हो, उसके फोकस दूरी हो, m आवर्धन हो, एच आई जो है ये प्रतिबिंब की ऊंचाई हो और एच ओ ये प्रतिबिंब की वस्तु की ऊंचाई हो। ऐसी स्थिति में हम क्या देखेंगे कि हमारे पास में सूत्र है एक बटा वी धन एक बटा यू बराबर एक बटा एफ। अब जब हम प्रश्न जो है हल कर रहे होंगे तो हम अब इसका उपयोग करेंगे। आइए देखते हैं। रैखिक आवर्धन का मतलब ये है कि अगर हम लोगों ने एक वस्तु को रखा तो हम उसका प्रतिबिंब कितना बड़ा देखते हैं वस्तु की तुलना में। इसका मतलब ये है कि आप ये देख सकते हैं कि जैसे हम मैग्नीफाइंग ग्लास लेते हैं तो वहाँ पर हाथ देखने के लिए जो है मैग्नीफाइंग ग्लास जब लेते हैं तो हाथ हमको बड़ा दिखाई देता है, हमको हाथ की लकीरें बड़ी दिखाई देती हैं। ऐसा होता है क्योंकि वस्तु का प्रतिबिंब उसके वास्तविक आकार से बड़ा हो। तो हम जो है इस तुलना के लिए एक रैखिक आवर्धन मतलब आवर्धन गुणांक जो है ये यूज़ करेंगे m, और यहाँ पर वस्तु की जो दूरी होगी कहाँ से, दर्पण से, और प्रतिबिंब की दूरी जो दर्पण होगी इसके बीच में इस प्रकार का अनुपात बनेगा। इसी तरीके से वस्तु की जो ऊंचाई होगी और प्रतिबिंब की ऊंचाई होगी उसके लिए ये अनुपात बनेगा। अब हम देखेंगे प्रश्न और इसके साथ साथ हमसे इससे जुड़ी हुई बातें सॉल्व करेंगे। चलिए, तो पहला प्रश्न हमका हमारा क्या है कि किसी अवतल दर्पण जिसकी फोकस दूरी, सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम जो है ज्ञात संख्याओं को लिखेंगे। तो हम हमारे पास में क्या क्या ज्ञात ज्ञात अंक हैं। ज्ञात में हमारे पास है एफ का मान 15 सेंटीमीटर। अब आप सोचिए कि फोकल लेंथ जो है किसी अवतल दर्पण के लिए कैसा हो सकता है। भाई हम ये बात कर सकते हैं कि हमारे पास में एक अवतल दर्पण है और यदि हम जो है मुख्य अक्ष के समांतर रेखाएं भेजते हैं तो वो परावर्तन के पश्चात फोकस से होकर गुजरता है। तो यहाँ पर फोकस की दूरी इसके ध्रुव से कितनी होगी, ऋणात्मक होगी। तो F का मान जो है अगर हमारे पास में 15 सेंटीमीटर है तो हम क्या करेंगे, इसके आगे ऋण लगाएंगे। इसके बाद में जो है आगे क्या है कि सामने ती, ती, तीस सेंटीमीटर रखी मोमबत्ती, तो यहाँ पर मोमबत्ती वस्तु है और वस्तु की दूरी को u से प्रदर्शित किया जाता है और ये भी एक ऋणात्मक दूरी होगी। तो 30 सेंटीमीटर हम लोगों ने ये दूरी नाप ली। अगली चीज़ क्या है, और यहाँ पर दिखा दिखाई दे रहा है कि मोमबत्ती की जो ऊंचाई है वो 10 सेंटीमीटर है, मतलब height of object H O का मान हो जाएगा 10 सेंटीमीटर। अब वास्तव में बात ऐसी है कि हम अपनी मोमबत्ती यहाँ ऐसे रखेंगे जो कि मुख्य अक्ष से ऊपर की ओर है, इसलिए ये धनात्मक होगा। और हमको क्या निकालना है, हमको निकालना है हाइट ऑफ image निकालना है, ये कितना होगा हमको पता करना है, ठीक है। और क्या निकालना है, ऑब्वियसली यहाँ पर है प्रतिबिंब की ऊंचाई तथा स्थिति, मतलब प्रतिबिंब की स्थिति v निकालना रहेगा। और यहाँ पर भी हम क्वेश्चन मार्क लगा के डब्बा बना देंगे। अब अगली बात है कि हम क्या सूत्र यूज़ करेंगे। हमारा सूत्र है एक बटा वी धन एक बटा यू बराबर एक बटा एफ। यहाँ पर कोई भी अंक या मान डालने से पहले हमारा जो है उद्देश्य है कि हम सारे के सारे संख्याओं को जो मतलब समीकरण कुछ इस तरीके से यूज़ करें ताकि जो है जो हमको निकालना है वो आइसोलेटेड हो सके, अकेला हो सके। तो यहाँ लिखेंगे एक बटा वी बराबर एक बटा एफ ऋण एक बटा यू. अब यहाँ पर अगर हम मान डालना चाहें तो क्या डाल सकते हैं, इसमें मान डालने से हमको मिलेगा एक बटा एफ का मान है ऋण पंद्रह और ऋण एक बटा ऋण तीस। यहाँ पर आप ध्यान देंगे कि ये जो आपको ऋणात्मक पंद्रह या ऋणात्मक तीस मिल रहा है ये इनके अपने मान है, लेकिन बीच का ऋण चिन्ह जो है वो सूत्र में है। अब इससे जो है हमको क्या मिलेगा भाई, यहाँ पर ये ऋण जो है ऊपर जाके धन हो जाएगा और हमको मिलेगा एक बटा तीस ऋण एक बटा पंद्रह। अगली बात यह है कि क्योंकि ये भिन्न हैं और भिन्नों में ये समस्या होती है कि यदि उनके हर बराबर ना हो तो उन्हें डायरेक्ट जोड़ा या घटाया नहीं जा सकता, तो हम हर बराबर करेंगे और इसके लिए हम ऊपर और नीचे दोनों जगह गुणा कर देंगे दो का। तो अब ये हो जाएगा एक बटा तीस ऋण दो बटा ऋण दो बटा तीस, और इसका उत्तर आ जाएगा ऋण एक बटा तीस। और इसका मतलब है कि हमको क्या मिला, एक बटा वी का मान मिला एक बटा ऋण तीस, या फिर हम इससे बोल सकते हैं कि v का मान कितना हो गया, ऋण तीस। ये बात हमको पता चल गई, हमको यहाँ ऋण तीस की वैल्यू मिल गई। अब हम क्या करेंगे, हम देखेंगे कि हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट और हाइट ऑफ image क्या है। फिर से हम जानकारी देखते हैं, u का मान ऋण तीस है, v का मान भी ऋण तीस है, और हमको पता है m बराबर m बराबर v बटा u बराबर ऋण एच आई बटा एच ओ। तो यहाँ से हम देखेंगे कि u बटा v, इसका मान m का मान हमको मिल गया एक, क्योंकि दोनों जगह तीस तीस है, और उसके बाद में हमको हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट और हाइट ऑफ image भी एक बराबर मिलेगा, और एच आई का मान हो जाएगा ऋण दस सेंटीमीटर। और इस तरीके से हम एक और ख़ास बात बोल सकते हैं कि क्योंकि हमारा, हमारा, हमारी वस्तु और उसका प्रतिबिंब एक ही बिंदु पर बन रहा है, तो हमें पता हो गया कि ये दोनों के दोनों बिंदु उसके वक्रता केंद्र पर स्थित हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे और अगली बात करेंगे। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न ये कहता है 20 सेंटीमीटर दूरी पर रखी वस्तु, मतलब u का मान हमको, u का मान हमको ऋण 20 मिल जाता है। ठीक है, अब अगली चीज है कि प्रतिबिंब 40 सेंटीमीटर दूरी पर बनता है, तो v का मान ऋण 40 सेंटीमीटर ले लिया गया। तो दर्पण की फोकस दूरी की गणना करें। तो दर्पण की फोकस दूरी की गणना करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, हमको सूत्र लिखना पड़ेगा एक बटा वी धन एक बटा यू बराबर एक बटा एफ। अब यहाँ पर मान डालेंगे तो हमको मिलेगा एक बटा ऋण एक बटा ऋण चालीस धन एक बटा ऋण बीस बराबर एक बटा एफ। अब देखिए यहाँ पर जो है हमको अंश और हर बराबर नहीं मिल रहा, तो ऊपर और नीचे दो का गुणा करने से हमको मिलता है एक धन नहीं ऋण एक ऋण एक ऋण दो बटा चालीस बराबर एक बटा एफ, या फिर हमको एफ का मान मिल जाता है ऋण चालीस बटा तीन। तो इस तरीके से हमको एफ का मान मिल गया और सेंटीमीटर इसका। अब दूसरी चीज़ है कि इसी स्थिति में 10 सेंटीमीटर की ऊंचाई प्राप्त करने के लिए वस्तु की ऊंचाई कितनी होनी चाहिए। तो हमको क्या पता है, हमको m का मान पता है, m बराबर एम बराबर वी बटा यू बराबर ऋण एच आई बटा एच ओ। अब यहाँ पर कौन सी चीज़ हमें नहीं पता है, हमें एम से मतलब नहीं है, हमें यहाँ पर वी पता है, यू पता है और हमको 10 सेंटीमीटर ऊंचाई का प्रतिबिंब मतलब एच आई पता है, एच ओ निकालना है। तो हम यहाँ पर तिर्यक गुणा करेंगे और तिर्यक गुणा करने पर हमको क्या मिलता है, तिर्यक गुणा करने पर हमको मिलता है एच ओ बराबर एच ओ बराबर यू गुणा एच आई बटा वी, और यहाँ से मिलेगा यू कितना है, देखिए यू है 20 सेंटीमीटर, तो ऋण 20, अच्छा यहाँ पर ऋण चिन्ह है उसको लगा देंगे, ऋण 20 गुणा ऋण 10 और पूरे का बटा ऋण 40, और यहाँ से हमको 40 दूने 80 और यहाँ पर जो है H O height of object का मान मिल जाता है, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट का मान मिल जाता है 20, 40 दूने 80 मतलब ऋण सॉरी धन 5 सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर, ठीक है। तो इस प्रकार से हमको हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट मिल जाता है जो कि 5 सेंटीमीटर होना चाहिए। आगे हम बढ़ेंगे और अगला प्रश्न देखेंगे। अगले प्रश्न में ये बोल, बोला जा रहा है कि फोकल दूरी एफ का मान कितना है, एफ का मान 30 सेंटीमीटर है, तो एफ बराबर 30 सेंटीमीटर जो कि एक ऋणात्मक संख्या है। अच्छा, 5 सेंटीमीटर की ऊंचाई वाली वस्तु मतलब एच ऑब्जेक्ट का मान 5 सेंटीमीटर है, एच आई का मान कितना होना चाहिए, 15 सेंटीमीटर होना चाहिए। अब इसमें पूछा है कि प्रतिबिंब की दूरी की गणना करें। अब हमको क्या पता है भाई, हमको पता है m का मान होता है एच आई बटा एच ओ ऋणात्मक में, और ये यहाँ पर एच ओ कितना है, एच हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट 5 सेंटीमीटर, ये ऋणात्मक है, ठीक है, और ये है वी बटा यू का मान। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर हमको मिल जाता है ऋण और एच आई मतलब ऋण 15 और बटा 5, यहाँ पर ऋण सामने लगेगा, मैंने गलत लगा दिया, ठीक है। अब पाँच कम पाँच तिया पंद्रह, तो हमको जो है v का मान मिलता है v बराबर 3 गुणा u। और यहाँ से हमको क्या करना पड़ेगा, हमको ये देखना पड़ेगा कि यदि फोकस दूरी 30 सेंटीमीटर है तो फिर जो है हमको क्या करना पड़ेगा, वस्तु के वस्तु के जो है ऑब्जेक्ट और image की लंबाई मतलब दूरी ज्ञात करना पड़ेगा। हम सूत्र लगाएंगे एक बटा वी धन एक बटा यू बराबर एक बटा एफ, और यहाँ से एक बटा वी। अब देखिए हमको क्या करना है, इन दोनों के बीच में एक संबंध है, v का मान तीन यू के बराबर है, तो एक बटा तीन यू धन एक बटा यू बराबर एक बटा एफ। और इससे क्या होगा कि हमको इसके हर को बराबर करने के लिए ऊपर और नीचे तीन का गुणा कर देना चाहिए, तो इससे हो जाएगा ये एक बटा तीन यू धन एक तीन बटा धन तीन बटा तीन यू बराबर एक बटा एफ, और यहाँ से हमको मिल जाएगा एक बटा एफ बराबर चार बटा तीन यू, या हमको यू का मान मिल जाएगा तीन यू बराबर चार एफ, और तीन यू में से यू बराबर चार बटा तीन एफ। अब एफ का मान क्या है, एफ का मान हम लोगों ने यहाँ पर रखा हुआ है, एफ का मान है तीस सेंटीमीटर, तो ये मान हम डालेंगे और यू का मान हो जाएगा यू बराबर चार बटा तीन गुणा तीस सेंटीमीटर ऋणात्मक में, तो तीन दहम तीस, और यू का मान हो जाता है ऋण चालीस सेंटीमीटर। अच्छा, हम लोगों ने और क्या देखा, हम लोगों ने ये देखा कि हमको पता है कि यहाँ से हमको v जो है तीन गुना u के मिलता है, मतलब v का मान हो जाएगा v बराबर ऋण नहीं तीन गुणा तीन गुणा ऋण चालीस सेंटीमीटर, और इसका मतलब होता है v जो है ऋण 120 सेंटीमीटर दूर बनेगा। तो ये सारी चीज़ें हम लोगों को समझ में आ गई। इस तरीके से हम लोगों ने बहुत सारे आंकिक प्रश्न भी देखे जो कि दर्पण सूत्र से जुड़े हुए थे। आगे और भी चीज़ें हैं जिसे हमें डिस्कस करना है, तो हम मिलते रहेंगे और मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।